नमस्कार चानक्या IAS Academy के संपाद की विसलेशन में आपका स्वागत है संपाद की से समंदित इस वीडियो की सुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रस्ण से कल जो प्रस्ण पूछा गया था वो प्रस्ण है कि निम्न कत्नों की सत्यता पर विचार करें पहला कतन कि भारती सम्विधान द्वारा प्राप्त मूल अधिकार अपनी प्रकृती में निर्पेक्ष है दूसरा कतन कि 42 में सम्विधान संसोधन द्वारा सम्विधान में 11 मूल करतव्यों को शामिल किया गया तो ये जो दोनों कथन हैं ये दोनों कथन गलत हैं वह कैसे तो इस प्रकार से कि भारती समिधान द्वारा जो मूल अधिकार प्रदान किया गया है देश के नागरिकों एवं अन्यव्यक्तियों को वह अपनी प्रकृती में निर्पेक्ष नहीं है बलकि विशेश परिस्थितियों में उन मूल अधिकारों को निलंबित किये जाने का प्रावधान भारती समिधान में दिया गया है वहीं जो दूसरा कथन है कि 42 समिधान संसोधन द्वारा समिधान में 11 मूल करतव्यों को शामिल किया गया है तो स्वण सिंग समिती की सिफारिस पर 42 समिधान संसोधन द्वारा समिधान में 11 नहीं बलकि 10 मूल करतव्यों को शामिल किया गया वहीं 26 समिधान संसोधन 2002 के द्वारा 11 मूल करतव समिधान में जोड़ा गया है जिसके अंतरगत यह प्रावधान है कि 6 से 14 वर्स तक की आयू वाले बालक के लिए उसके मातापिता या उसके संगरक्षक सिख्छा के अवसर प्रदान करेंगे अब हम बढ़ते हैं अपने संपादिकी की ओर ये रहा हमारा पहला संपादिकी जिसका सिर्षक है इस संपादिकी को लिया गया है इंडियन एक्स्प्रेस से और यह संपादिकी है जिस पेपर थर्ड में सामिल विसे संगरक्षन प्रियावरन प्रदूसन और छरन प्रियावरन प्रभाव का आंकलन के दृष्टिकों से महत्पूर्ण है चलिए देखते हैं इस संपादिकी को विस्तार के साथ इस संपादिकी का आधार क्या है इसका आधार है वायू गुणवत्ता प्रबंधन आयोग जी वायू गुणवत्ता प्रबंधन आयोग का गठन हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा NCR मतलब National Capital Region या राश्टी राजधा चेत्र में मौजूद प्रदूसन के इस्तर को कम करने के लिए एक अध्यादेश के माध्यम से किया गया आये जरा अब इस आयोग की संग्रचना को देखते हैं इस आयोग में 18 सदस्य होंगे जिसके अध्यक्ष का कारिकाल तीन वर्सका होगा और अध्यक्ष के पुनर निय देश और दिल्ली उसके अलावा केंद्रिय प्रदूसन नियंत्रन बोड इस रो नीती आयोग प्रदूसन विशेशग गैर सरकारी संगठन के प्रतिनिधी भी शामिल होंगे अब जरा एक नजर इस आयोग के कारिपर डालते हैं देखें इसका प्रमुक कार यह है कि राष् कर सकता है और इससे संबंदित जो सिकायते हैं उस सिकायतों को भी वह सुन सकता है साथी इस छेत्र में मतला राष्टी राजधानी छेत्र में वायू गुणवत्ता का क्या मानक हो उसको भी यह आयोग तै करेगा साथी साथ प्रदूसक उत्सर्जन का क्या मानक हो यह भी त अधिकार भी इस आयोग के पास है साथी साथ अगर कोई ओध्योगिक इकाई इस आयोग के द्वारा तै मानकों का पालन अगर नहीं कर रही है तो आयोग उस ओध्योगिक इकाई को आयोग या तो बंद कर सकती है या उसके कारी पर रोक लगा सकती है वहीं अगर आयोग को यह लगता है कि उसके द्वारा निरधारित मानकों का उलंगन अगर कोई कम्पनी, अगर कोई संस्था, अगर कोई विभाग अगर कर रही है, तो आयोग स्वता संज्यान लेते हुए उनके विरुद्ध कारवाई कर सकती है केंद सरकार की द्वारा जिस नए आयोग का गठन किया गया है उसके पास दंडात्मक सकती भी है मतलब यह कि अगर आयोग को यह लगता है कि उसके द्वारा जारी आदेस या दिसानिर्देस का उलंगन किया जा रहा है तो फिर आयोग पांच वर्स तक की जेल या एक करो रुपे तक का जुर्माना या दोनों की सजाद दे सकता है और यहाँ पर यह भी महत्रपूर्ण है कि इसमें यह भी देखा जाएगा कि अपराद किस ने किया है अगर अपराद नीजी कंपनी के द्वारा किया जाता है तो फिर दोनों को मतलब कंपनी को भी और उसके अधिकारी के विरुद्ध भी कारवाई की जाएगी वहीं अगर सरकारी विभाग के द्वारा अगर किसी प्रकार का अपराध हो रहा हो प्रयावरन प्रदूसन से सम्मंदित तो उसके प्रमुख के विरुद्ध कारवाई करने की बाद इस नए अध्यादेश में है। अब यहाँ पर यह है कि इस नए आयोग के अस्तित्त में आ जाने के बाद पहले से मौझूद प्रयावरन प्रदूसन रोक्थाम एवं नियंतरन प्राधिकरन EPCA को विगठित कर दिया जाएगा। और जन भागिदारी को सामिल करते हुए इस प्रयास को सफल बनाना है। अब इसका कारण क्या है। इसका कारण यह है कि पिछले 10 वर्सों में राष्ट्रिय राजधानी छेत्र में अगर हम हवा में मौझूद प्रदूसन इस्तर को देखें तो उसमें लगातार बढ़ुत प्रदूसन रोक्थाम एवं नियंत्रन प्रादिकरन के द्वारा भी उपाई किये जा रहे हैं परन्तु यह जितने भी उपाई किये जा रहे हैं वो सारे के सारे उपाई क्या हैं अलग-अलग हैं। आखिर ऐसा क्यों है। इसलिए जरा गौर कीजिया कि केवल दिल्ली में जो प्रदूसन का इस्तर है उस प्रदूसन के इस्तर को कम करने के लिए आवस्यक है कि दिल्ली की वारता लगातार उनके पडोसी राज्यों के साथ हो परंतु यह नहीं हो पाए क्योंकि प्रदूसन से समंदित जो अन्य राज्य है वह इस प्रदूसन इस्तर को गंभिरता प पूर्ति कर रहे हैं और अगर अलग अलग विभागों की बात करें चाहे वो परिवान विभागों चाहे वो उद्योग विभागों चाहे वो स्वास्त विभागों तो यह जो प्रयावरन प्रदूसन से संबंधी जो संकट दिख रहा है तो उसकी जिम्मेवारी ये अपने उ केंदर सरकार के द्वारा ताकि जितने भी हित धारक हैं इन सभी हित धारकों को एक मंच पर इखटा किया जा सके ताकि जो प्रदूसन इस्तर मौजूद है उस प्रदूसन इस्तर को निम्न इस्तर पर लाये जाए। इंत्रन इस्थापित करने के लिए पहले से मौझूद जो अन्य संस्थाएं हैं उन संस्थाओं की तुल्णा में इसकी सक्ती जादा है परंतु यहां यह बात गौर करने बाली है वह यह कि इसमें नौकरसाहों का वर्चस है इसके अलावा इसमें यह कमी देखी जा रही है कि इसमें वायू गुनवत्ता विशिसग्यों और वायू प्रदूसन विशिसग्यों की भी कमी है यह सही है कि आयोग में किरसी मंत्राले और वानिज और उद्योग मंत्राले को सामिल किया गया है। परंतु ग्रामीन विकास मंत्राले, स्वास्त मंत्राले जैसे महत्पूर्ण मंत्राले को भी इसके अंतरगत सामिल किया जाना चाहिए। वहीं प्रयावरन प्रदूसन के इस को कम करने के लिए आविश्यक दो सरते हैं वो कौन-कौन सी दो सरते हैं पहला तो यह कि विभिन प्राधिकारियों या विभिन इस तरों पर मौजूद प्राधिकारियों के बीच बेहतर समन्य स्थापित किया जाए दूसरा NCR में रहने वाले जो लोग हैं उनकी जीवन सैली में भी परिवर्तन हो और जीवन सैली में परिवर्तन का मतलब यहां पर यह है कि जिस प्रकार से व्यक्तिगत वाहनों का प्रयोग दिल्ली में किया जाता है उसमें कमी आए और इसके लिए जरूरी है कि सरकार के द्वारा सारजनिक परिवहन की उपलबधता को बढ़ाए साथी साथ इस टबल बर्णिंग को रोकने के लिए किसानों के लिए जो आवश्यक छती पूर्ति है उस छती पूर्ति को भी सुनिश्चित किया जाए अगर यह प्रयास किये जाते हैं तो परिणाम सकारात्मक होंगे और तभी आयोग के गठन का जो औचित है वह सही साबि होगा इस प्रकार हमने इस संपादकी के माध्यम से यह देखा कि NCR में प्रदूसन इस तर पर नियंतरन इस्थापित करने के लिए अध्यादेश के माध्यम से लाई गए नई संस्था कौन सी है और इसकी क्या संगरचना कार सक्तियां है चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने की इस पेपर 3 में शामिल विशे, स्वास्त, सिक्षा, मानव संसादनों से समंधित सामाजिक छेत्र सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संंधित विशे के दृष्टिकों से महत्यपूर्ण है चलिए देखते हैं इस संपादकी का आधेहर क्या है इस संपादकी का आधेह है भारतिय सिक्षन प्रणाली में मौजूद डिजिटल गैप और यह पता कैसे चला यह पता चला असर 2020 यानि की एन्वल स्टेट ऑफ एजूकेशन रिपोर्ट 2020 से असर 2020 के अनुसार स्मार्टफोन की उपलबता वाले अगर घरों की हम बात करें तो जहां 2018 में यह आंकड़ा 36.5% था वहीं 2020 में यह आंकड़ा बढ़ते वे कितना हो गया 62% वहीं यह जो आंकड़ा है या उत्सा वर्दक है वह इसलिए क्योंकि यह जो हम यहां पर डाटा में परसार देख रहे हैं उसमें 11% जो घर हैं उसमें नए स्मार्टफोन इसलिए गये ताकि बच्चों को सिक यह जो हमिल्क है जो इसलिए क्लीष फोन देखें था वहीं सरकारी इसकूल के इसलिए तरह ऊप तो 2020 में हम क्या देख रहे हैं कि छात्र और छात्रा इन दोनों के इस तर पर सरकारी इसकूलों में नामांकन की दर में क्या हुई है विर्दी हुई है तो मतलब अब यहाँ पर यह है कि जहां स्मार्ट फोन तक छात्रों की पहुँच की अगर हम बात करें तो नीजी इसकूल सरकारी इसकूलों में हमें डिजिटल गैप दिखता है और उसके बाद हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि सरकारी इसकूलों में नामांकन की दर में विर्दी हुई है तो मतलब यहाँ पर यह है कि जो डिजिटल गैप है वह और भविस्च में बढ़ सकता है क्योंकि सरकार सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले चात्रों की निर्भरता जादा तर किस पर है ओफ-लाइन सामगरी पर ही है वहीं आगे इस रिपोर्ट में यह बात कही गई है कि ऑनलाइन लर्निंग में अगर नीजी स्कूल के चात्रों को हम देखें तो 39% चात्रों की पहुँच वीडियो recorded class तक है जबकि 8% चात्रों की पहुँच live class तक है मतलब यहां भी हमें नीजी स्कूल के चात्रों और सरकारी स्कूल के चात्रों में क्या दिख रहा है एक अंतर दिख रहा है digital level पर और अगर हम इन आकडों की तुलन 2018 के उन आकडों से करें जिसमें की कक्छा 5 में पढ़ने बच्चे कक्छा 5 वाले वा कक्छा 2 के पार्टी पुस्तकों को पर सकते हैं जबकि यही आकड़ा सरकारी स्कूल में कितना था 44% तो मतलब यहां पर यह है कि अगर टेक्नलोजी की बात ना भी की जाए तो भी नीजी स्कूल और सरकारी स्कूल के बच्चों में एक अंतर दि होनी चाहिए इसलिए सरकार चाहे वो केंदर के सरकारों या विभिन राज्यों की सरकारों इस डिजिटल डिवाइड को कम करने के लिए रणनीतिक रूप से प्रयास प्रारम करें रणनीति का निर्मान करें क्योंकि महामारी से पहले ही अगर हम सीखने के लेवल की बात करे तो उसमें अंतर मौजूद था और महमारी के बाद जब तकनीक का समावेशन हो गया तो यह अंतर और क्या होता चला जा रहा है बढ़ता चला जा रहा है नई सिक्षा नीती में 2030 तक सिक्षा में सार्जनिक व्यापर जो लक्ष रखा गया वह कितना है सार्जनिक व्यापर का लक्ष हुआ है GDP का 6 परतिसत तो अब यहां पर यह है कि उस लक्ष को प्राप्त करने की सुरुवात अभी से हो जानी चाहिए और वो इस रूप में होनी चाहिए कि छात्रों को डिजिटल डिवाइस उपलब्ध कराए जाए और इसमें अगर सरकार चाहे तो corporate social responsibility को भी सामिल कर सकती है हमें यह पता है कि corporate social responsibility के अंदरगत विभिन corporate जो घराने हैं या corporate जो संस्थान है वो क्या करते हैं कि अपने लाब का एक निश्चित परतिसत सामाजिक छेत्र में सुल्क प्राप्त हो सके ताकि सिक्षन प्रणाली में मौजूद जो यह digital divide है वह digital divide समय के साथ-साथ वह कम होता चला जाए इस प्रकार हमने इस संपादिकी में annual status of education report 2020 के सिक्षन प्रणाली में मौजूद digital अंतराल पर चर्चा की अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे जी एस पेपर ठर्ड में शामिल विसे है आपदा और आपदा प्रबंधन के दृष्टिकों से महत्पूर्ण है चले देखते हैं इस संपादिकी को विस्तार के साथ इस संपादिकी का आधार क्या है इसका आधार है मौनसून से संबंदित भविस्वानी भारती मौसम स्थिती पर अगर हम गौर करें तो इस वर्स LPA मतला लॉंग पिरियड एवरेज से आठ प्रतिसत जादा बारिस हुए जो IMD की भविस्वानी से भी जादा है आखिर ये लॉंग पिरियड एवरेज खुता क्या है तो पचास वर्स की अबधी में हुई वर्सा का आउसत मान लॉंग पिरियड एवरेज कहलाता है और भारत के संदर में यह मान कितना है यह मान है 88 सेंटिमीटर और आखड़े यह भी बताते हैं कि 2010 के बाद लगातार यह दूसरा वर्स है जब लॉंग पिरियड एवरेज से ज़्यादा बारिस हुई है क्योंकि 2019 में अगर बारिस के आखड़ों पर गौर करें तो यह कितना था 110 परसेंट मतलब कितना लॉंग पिरियड एवरेज का 110 परतिसत और IMD के वेबसाइट पर अगर हम जाएं तो वहाँ पर आखड़े हमें यह बताते हैं कि 1988 के बाद से ऐसा पहली बार हुआ है कि दो लगातार वर्स में जो बारिस करते हैं वो दो या तीन दसकों के आधार पर वर्सा का पैटर्ण ते करते हैं अब अगर भारत की बात की जाए तो 2000 के बाद से भारत में जादतर सूखा का वर्स रह और अत्यधिक वर्सा की अगर हम बात करें तो ऐसे वर्स काफी कम रहे परन्तु पिछले दो वर्सों में मतलब 2019-2020 की अगर हम बात करें तो भारत ने अत्यधिक वर्सा का अनुभब किया है अब इसका अर्थ यहां पर यह है कि अगर जादा बारिस होगी तो बार की संभावना भी जादा होगी फूर इस खलन की भी संभावना जादा होगी और यह इसलिए क्योंकि यह जो चेत्र के आधार पर और नहीं समय के आधार पर समान है मतलब यह और समान है वह इस तरीके से कहीं भारत के किसी चेत्र में ज्यादा बारिस हो जा रही है किसी महीने में ज्यादा बारिस हो जा रही है वहीं अगर हम आगे देखें तो जो बारिस हो रही है तो उस बारिस से जो बाड की समस्या हो सकती है तो उसके पुर्वानुमान से सम्मंदित चेतावनी में सुधार की प्रक्रिया चल रही है लेकिन यह जो बाड पुर्वानुमान चेतावनी दी जाती है यह लगु अबधी से सम्मंदित होती है तो यहां पर यह बात कही जा रही है कि लगु के लिए बार्पुर्वानुमान चेतावनी में जो सुधार की प्रक्रिया चल रही है यह जो चेतावनी दी भी जा रही है तो उसके साथ साथ प्राधीकारियों और अब सनचना, एजंसियों को यहभी कारी करना चाहिए, कि अत्यधिक वर्षा के प्रभाव से, जो प्रियावरन और पारिस्थिती की, मतलब एकलोजी और इन्वारामेंट पर जो प्रभाव पर सकता है, उस प्रभाव को भी कम करने का प्रियास करना चाहिए, या उस दिसा में अध्यन या अनुसंधान करना चाहिए उसके बाद इस वर्स अब ध्यान देगा इस वर्स आइमढी ने भारत में मानसून के आगमन और प्रस्थान इन दोनों से सम्मंदित पुर्वानुमान कई बार दिये उसमें कई बार संसोधन किये और अगर प्रस्थान से सम्मंदित पुर्वानुमान की बात की जाए तो IMD के अनुसार वह तिथी थी 15 अक्टूबर और यह जो तिथी तै की जाती है वह सांखी की ओसत के आधर पर तै क की जाती मतलब यह कि पिछले कई दस्कों से क्या इस्तिती रही है मौनसून के आने की और मौनसून के जाने की विभिन मौसमी घटनाओं पर भी यत्य किया जाता है जिसमें अंतर भी हो सकता है मतलब यह कि मौनसून के आगमन और प्रस्थान का पुर्वानुमान और वास्ति आपदा प्रबंधन प्रणाली जो राज एवं जीले इस्तर पर है के लिए चुनोती बन सकते हैं वह इसलिए क्योंकि आपदा प्रबंधन में सामिल संस्थाओं की आपदा प्रबंधन से संबंधी तयारी मौसम पुर्वानुमान पर आधारित होता है अब यहाँ पर यह भी घोसना उसी में सामिल है तो मतलब यहाँ पर यह है कि उत्तर पूर्वी मांसुन के आप आने की संभाव नहें उत्तर पूर्वी मांसुन से आंध्र प्रदेश और तमिलनाडों के चित्रों में वर्षा होती है वही अगर हम भारत में ओसत वर्षा से सम्मंदीत अगर अब उत्तर पूर्वी मांसून का भौगलिक विस्तार सिमित है तो यही कारण है कि उत्तर पूर्वी मांसून से सम्मंदित अनुसंधान में कमी है परंतु अध्यन में यह भी पाया गया है कि उत्तर पूर्वी मांसून की आगमन में भी अनिश्चितता दिखती है और उससे स जो भविस्वानिया की भी जाती है वह भी सटीक नहीं बैठती है अब भारत में मौसम संबंधी पुर्वानुमान में सुद्धता जादा से जादा हो उच इस्तर पर हो इसके लिए सूपर कंप्यूटर में निवेश किया जा रहा है प्रतु इसके साथ साथ वैज्ञानिकों के लिए यहाँ आविस्यक है कि मानसून की इस अनिश्चित प्रकृती के अध्यन को अपने अनुसंधान कारिकरम में सामिल करें उसके अलावा इस्थानिये इस्तर पर मतलब भारत में इस्थानिये इस्तर पर जो जलवायू परिवर्तन हो रहे हैं उसको भी अपने अनुस से संबंधित संपादिकी पर विस्तार पूर्वक चर्चा की यह रहा आज का प्रशन है कि निम्न कतुनों की सत्यता पर विचार करें पहला कतन शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट प्रतिवर्स शिक्षा मंत्राले द्वारा जारी किया जाता है दूसरा शिक्षा नीती 2020 के अं संडी इन में से कोई नहीं इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ नमस्कार